सो नमस्का दोस्तों टेक्निकल बोस में आपका फिर्चे बहुत बहुत सुवागित है और दोस्तों येकिर मानना आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास वीडियो होने वाली है येदि आप दोस्तों वार्ट्साइप को यूज करते हैं अपने अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया इस वीडियो में आपको वाट्साइप की दो ट्रिक बताने वाला हूँ पहली ट्रिक क्या है थोड़ा ध्यान से देखना पहली ट्रिक है दोस्तों आपके वाट्साइप पर जो आप डिपी लगाते हो आप यहां पर गोल्डन कल बोलेंगे आप लोग को के ये मैं आपको वीडियो के बाद में बताऊंगा पहले दोस्तों दो नंबर की ट्रिक के बारे में जानेंगे क्योंकि दोस्तों दोनों ही ultimate है इसलिए आपको suspense में डारना जुरूरी है आज अब दोस्तों पहली ट्रिक क्या है थोड़ा ध्यान से देखना दोस्तों पहली ट्रिक में यदि आप अपने WhatsApp को डार्क मोड पे करके रखते हो तो उसके बाद आप उसको यूज कर पाएंगे अब दोस्तों क्या आपको पता है कि आपके WhatsApp में एक नया अपडेट आ चुका है इसके लिए आप अपने WhatsApp को अपडेट जरूर कर लेना जो मैं आपको अब ट्रिक बताने वाला हूँ ट्रिक क्या है दोस्तों जब हम किसी से बात करते है इस तरह की चैटिंग करते है तो यहाँ पर आप सभी लोगों को पता है आप इसके बैकग्राउंड में एक यूनिक वालपेपर सैट कर सकते हो जैसे अब आप देख सकते हूँ मैंने वालपेपर सैट क्या हुआ है अब दोस्तों यहाँ पर आप एक बहुती अल्टिमेंट ट्रिक को यूज कर सकते हूँ ट्रिक क्या है आप यदि अब ट्रोट पर किलिक करके सैटिंग में जाएंगे यहाँ पर आपको मिल जाते है चैट सैटिंग इसमें सैटिंग मिल सकते हो यह तो एक normal update है लेकिन second update काफी अच्छा है यदि अब दोस्तों यहां पर आप bright जो wallpaper है इनको यूज करना चाहते हो तो इनको यूज करने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर अपना एक इस तरीके से अब आप wallpaper को भी अपने एसाफ से कस्टमाइज कर सकते हो कितनी light होनी चाहिए अब जैसे मैं कर लेता हूँ यहां पर जभी update आएगा आपके मुबाइल में जब आप अपने WhatsApp को dark mode में यूज करेंगी ओके तो पहला दोस्तों यह है ट्रीक अब दोस्तों सेकंड ट्रिक के बाद करेंगे जिसका आप से विलोग वेट कर रहे है कि आप अपने मुबाइल में इस तरह कि golden DP कैसे यूज कर सकते हो अपने मुबाइल में WhatsApp पर इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है एक यह application डाउनलोड करनी है ध्यान से देख लेना इसका नाम वीडियो रोक कर इसको open करेंगे जब आप इस application को open करेंगे यहां पर आप आपको बहुत सारे फ्रेम देखने को मिल जाएंगे लेकिन आपको क्या करना है यहां से उपर के साइड से स्वाइप करके यहां पर आपको ढूनना है गोल्ड गोल्ड वाले section में जाएंगे अब यहां पर आपको बहुत सारे फ्रेम देखने को मिलेंगे यहां पर आप थो अपने डिपी में इसको सैट कर सकते हो मैंने चले यहां पर किया इसके बाद यहां से शेव कर देंगे अब थोड़ा सा एड़ देखने को मिल सकता है दोस्तों अब दोस्तों आप देख सकते हो यह वाल पेपर हमारी गैलेरी में शेव हो चुका है अब दोस्तों थोड़ा पिचर बोल्डर के नाम से एक फोल्डर आ चुका है अब यहां से आप अपनी डिफी को स्लेक्ट कर लेजिए मैंने यह वाली स्लेक्ट किसको डन करेंगे अब आप यहां पर देख सकते हो जो हमारी गोल्डन डिफी थी वो शैट हो चुकी है तो दोस्तों है ना बड़े कमाल